साथियों नमस्कार, मैं नरेंद्र और आपका स्वागत है fearless study mantra यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों आज बात करेंगे हिंदी के कुछ प्रश्नों की। जो आपको पहला क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा विजुअल क्वेश्चन नंबर इकतीस है। ये यूपी टेट के प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पेपर हुआ था सन दो हजार अठारह में, उसका हिंदी का पोर्शन है। तो आप पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो इसका मतलब प्रागैतिहासिक में पूछ रहा है उपसर्ग क्या है, तो इसमें क्या हो जाएगा, प्राक इसका उपसर्ग होगा, प्राक प्लस ऐतिहासिक, प्राक प्लस ऐतिहासिक, तो इसका उपसर्ग हो गया तुम्हारा प्राक, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। प्राक ऐतिहासिक का मतलब होता है जहां से कोई लिखित प्रमाण इसका नहीं मिला हो। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दो देखो, क्वेश्चन नंबर दो ये है। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, तुलसीदास किसकी कविता है? ये काव्य से क्वेश्चन है, रचना का है। तो हरवंश राय बच्चन है, मुक्तिबोध है, अज्ञेय है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसका है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इनकी और भी पुस्तकें हैं, जैसे इनकी एक पुस्तक है अनामिका। कौन सी पुस्तक है? अनामिका। एक है परिमल, एक कौन सी है? परिमल है। एक गीतिका, ये भी ध्यान रखना कौन सी है, गीतिका। तो और भी ध्यान रख सकते हो। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो गया। अगला क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन है ये संधि विच्छेद। संधि विच्छेद क्या होता है, अगर इसको तोड़ देंगे तो क्या होगा, संधि विच्छेद हो जाएगा। देखो इसमें बही प्लस कार, बही का, बहिष्कार, ये देख रहा है बहिष्कार कैसे लिखा जाएगा, तो बहिष्कार ऐसे लिखा जाएगा। इसमें कौन सी संधि है, इसमें विसर्ग संधि है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, वैदेही वनवास, ये कह रहा है वैदेही वनवास जो है ये किसकी, वैदेही वनवास किसकी रचना है, रचना के बारे में पूछ रहा है। तो वैदेही जो वनवास रचना है वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। तो इसका जो ऑप्शन है बी वो इसका सही जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, सवाल नंबर पैंतीस, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में कह रहा है पुल्लिंग शब्द कौन सा है, पखावज, पहिया, लिखावट और मझधार। तो देखो इसमें जो पहिया है वो कैसा है, वो पुल्लिंग शब्द है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, इसका पहिया हो जाएगा पुल्लिंग शब्द। बाद बाकी तीनों पखावज, लिखावट, मझधार, ये क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन देखो, आओ इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखो ये क्वेश्चन है, ये थोड़ा कर ले, छोटा कर लेता हूँ, छोटा करके आप पढ़ भी सकते हो। छत्तीस से सैंतीस क्वेश्चन को आंसर देने हैं। स्पष्टता, आत्मविश्वास, विषय की अच्छी पकड़ और प्रतिभा प्रभावशाली भाषा में अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना ही संप्रेषण कला है, जो निरंतर अभ्यास से निखारी जा सकती है। एक दिन में कोई अच्छा वक्ता नहीं बन सकता तथा भाषा पर अनायास ही किसी की पकड़ नहीं हो पाती। इसी अभ्यास से स्वामी विवेकानंद ने जिस संप्रेषण कला का विकास किया था, उसने विश्व धर्म सम्मेलन में लाखों अमेरिकी निवासियों को चकित और मोहित कर दिया था। ये था तुम्हारा छोटा सा पैसेज। अब पढ़ते हैं इसमें क्वेश्चन बनने वाले। पहला क्वेश्चन देखो, जो पहला क्वेश्चन इसका बना है वो है संप्रेषण कला क्या नहीं है। प्रभावशाली भाषा बिल्कुल है, आत्म अलंकरण ये तो बिल्कुल नहीं है, आत्मविश्वास ये विचारों और भावनाओं का व्यक्त करना ये भी सही है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इससे बनने वाला कौन सा है, सैंतीस वाला।
सैंतीस वाला क्वेश्चन ये है, देखो सैंतीस वाला क्वेश्चन ये है, क्या कह रहा है, संप्रेषण कला का विकास किससे होता है? अनायास से, ये तो गलत कह रहा था इसमें, अभ्यास से होता है, भाषण से, विषय की अच्छी पकड़ से, नहीं, इसका आंसर होगा बी, अभ्यास से। जितना अभ्यास करोगे उतना अच्छा कोई ऑरेटर बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, क्या कह रहा है, निम्न में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? नहीं है, सॉरी, संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है? तो त्र, छ, ज्ञ और स्र, ये क्या है? ये सारे के सारे कौन से हैं? संयुक्त व्यंजन हैं, लेकिन या इसका संयुक्त व्यंजन नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, मृत्युंजय, मृत्युंजय पद में कौन सा समास है? मृत्युंजय जिसने मृत्यु को जीत लिया हो, तो उसमें कौन सा, अगर किसी का अर्थ ना निकले और तीसरा कोई अर्थ दे तो उसमें क्या होता है? बहुव्रीहि समास होता है। तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन ये है, सवाल नंबर फोर्टी वन। देखो सवाल नंबर फोर्टी वन क्या कहता है, थोड़ा छोटा कर देता हूँ उसको मैं। ये देखो, यह पुस्तक किसकी है? रेखांकित शब्द जो यह है वो क्या है, इसमें क्या दिया गया? गुणवाचक पुस्तक विशेष से है, एक वचन नहीं। सर्वनामिक विशेषण है, बिल्कुल सही है, पुस्तक विशेष से है, एक वचन है और स्त्रीलिंग है। क्या है? ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो, विश्लेषण शब्द का विलोम, बहुत इजी क्वेश्चन है। व्याख्या होगा, विवेचन होगा, संश्लेषण और विभाजित। विश्लेषण का होता है संश्लेषण। विश्लेषण का मतलब होता है चीजों को छोटे छोटे भागों में तोड़ देना और छोटी छोटी चीजों को जोड़ लेना क्या कहलाता है? संश्लेषण कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखो, तैतालीस, तैतालीस में क्या कह रहा है, जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों और जीवों, जीभ के लगने से होता है, होता है उसे क्या कहते हैं? मूर्धन्य कहते हैं, कंठ कहते हैं, दंत कहते हैं या अनुनासिक कहते हैं? तो इसे कहते हैं दंत्य, ऑप्शन नंबर सी। तो और भी पढ़े होंगे तुमने, जैसे ता है, था है, दा है और धा है और ना है। ना तो पंचमाक्षर हो जाता अनुनासिक हो जाता, लेकिन ये तुमने पढ़े होंगे ये हमारा वर्ग में, ठीक है, तो ये हो जाएगा दंत। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो ऊष्म व्यंजन सब जानते हैं, सा, तीनों सा क्या होते हैं? ये ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। अगर मैं इस वाले सा की बोलूं, बात करूं तो किससे बोला जाता है? ये तालू से। किससे बोला जाता है? तालू से। और इस वाले सा की बात करूं तो ये क्या होता है? मूर्धा भाग मूर्धन्य से बोला जाता है, मूर्धन्य। और तुम्हारा इस वाले सा की बात करूं तो ये दंतमूल होता है। क्या होता है? दंतमूल, ठीक है। तो ये तीनों सा ध्यान रखना अलग अलग। कौन से हैं? ऊष्म व्यंजन, जिसमें ऊष्मा निकलती हो मुंह से। और देखो अत्यधिक का विलोम, अत्यधिक मीन्स बहुत ज़्यादा और अत्यल्प बहुत कम, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका बी। इसमें तो कोई समस्या नहीं है। अगला क्वेश्चन देखो, इधर आ जाओ, देखो अगला क्वेश्चन ये है, अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, क्या कहना, रित का विलोम शब्द है विकीर्ण, अनरत, व्रत, वक्र और अनेक। तो इसका हो जाएगा, इसका हो जाएगा बी, अनरत। तो इसका मतलब क्या होता है, अनरत का मतलब होता है झूठ। क्या होता है, झूठ या झूठा, और इसका मतलब होता है सच्चा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा, संकल्प शब्द का उपसर्ग बताइए। तो इसमें कैसे टूटता है, सम प्लस कल्प, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा उपसर्ग, इस उपसर्ग बन जाएगा तुम्हारा सम, ठीक है, सम उपसर्ग बन जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन फोर्टी एट, फोर्टी एट कह रहा है मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जाता, इस वाक्य में वाच्य बताओ, कृतवाच्य, भाववाच्य या कर्मवाच्य, अन्य, तीन ही वाच्य होते हैं। और जहां पर भी नेगेटिव शब्द आ जाए तो उसकी पहचान क्या है, वो हमेशा ही भाववाच्य होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, तद्भव और तत्सम का कौन सा मेल गलत है। तद्भव होता है जो हम आजकल आम चाल, आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, और तत्सम जो संस्कृत से लिया गया है। तो लुनाई और लबड़त्या ये सही है इसका। लौंग, लवंग, आंत, अंत नहीं होता है, क्या होता है ये, ये होता है आंत्र, ये सही है इसका। तो ऑप्शन नंबर इसका सी जाएगा। और ये आयुष आदेश ये सही है, सब सही है, लेकिन सी इसका गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर पचास, लेखक, लेखक और उसकी रचना में कौन सा जोड़ा गलत है। तो ये गलत जोड़ा पूछ रहा है। तो ये देखो स्कंदगुप्त, लक्ष्मी नारायण मिश्र, संस्कृति के चार उपाध्याय, रामधारी सिंह दिनकर, रसज्ञ रंजन, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, अशोक के फूल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठीक है, तो आपने पढ़ लिया क्वेश्चन। तो अब देखते हैं इसमें क्या है। स्कंदगुप्त जो रचना है ना, लक्ष्मी नारायण मिश्र की नहीं है, किसकी है, जयशंकर प्रसाद की। किसकी है, जयशंकर प्रसाद की। और जयशंकर प्रसाद की और रचना क्या है, सबसे फेमस तो उनकी रचना उर्वशी। कौन सी है, उर्वशी। और एक रचना है सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य। कौन सी है, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य एक रचना ये है। और एक रचना है प्रेम राज्य। कौन सी रचना है, प्रेम राज्य। तो ये और भी रचना ध्यान रखना, और बाद बाकी सब मिलान सही है, लेकिन ये वाली रचना इसका जोड़ा गलत है। अगले क्वेश्चन पे आओ, क्वेश्चन नंबर 51, ये रहा 51, ये भी रचना से ही क्वेश्चन है। कवि और उसकी रचना के हिसाब से रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है, तो बताओ। परिमल, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, शिवराज भूषण, ये भूषण की है, शब्द रसायन देव का है, उद्धव शतक ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का नहीं है। तो ऑप्शन नंबर तो फोर हो जाएगा, डी सही है इसका। लेकिन ये किसका है, जगन्नाथ दास रत्नाकर। किसकी रचना है ये, जगन्नाथ जगन्नाथ नाथ रत्नाकर, ये इनकी रचनाकार हैं, ये ध्यान रखना। तो ये उद्धव शतक इनका नहीं है, इनका है जगन्नाथ नाथ रत्नाकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 52, ये भी रचना से क्वेश्चन है। लेखक और उसकी कृति के युग्म में कौन सा युग्म गलत है? आर्यों का आर्यदेश, डॉक्टर संपूर्णानंद, देखो बोलगा से गंगा, राहुल सांकृत्यायन, सूरज का सातवां घोड़ा, धर्मवीर भारती, और देखो दर्शन दिग्दर्शन रामचंद्र शुक्ल, ये इसका ऑप्शन गलत है डी वाला। और ये जो हमारी रचना है वो किसकी है? राहुल सांकृत्यायन की है। ये कौन सी रचना? ये वाली दर्शन दिग्दर्शन। और भी रचना है राहुल सांकृत्यायन की, वो क्या है? मेरे जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा, मेरी जीवन यात्रा। एक इनकी रचना है कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स, ठीक है, ये ध्यान रखना कार्ल मार्क्स। एक इनकी रचना है माओ त्से तुंग और एक रचना है देवोदास। तो आप और रचना भी ध्यान रखना है इनकी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब तिरपन देखो, विराम चिन्ह की दृष्टि से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? अशुद्ध, हाँ मेरा यही विचार है, हाँ पे ये ठहरा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? कॉमा, तो यही सही होना चाहिए। वह ईमानदार है, परिश्रमी, कर्मठ और मृदुभाषी है, सही है। उसके पास धन, वैभव, नौकर चाकर आदि सभी कुछ है और सब सही है। ये वाला इसमें गलत है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, कौन सा शब्द भिन्न अर्थ और प्रकृति का है? सनातन, चिरंतन, शाश्वत, अधुनातन। देखो तीनों क्या हैं, ये एक समान है। सनातन हो गया, चिरंतन हो गया, शाश्वत हो गया, मतलब प्राचीन काल की बात कर रहा है। अधुनातन होता है आर्वाचीन या नवीन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन यही आ गया, आर्वाचीन। अर्वाचीन का क्या है? विलोम पूछ रहा है। अर्वाचीन का विलोम होता है प्राचीन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, इधर आ गए अपन, क्वेश्चन नंबर fifty six, fifty six देखो क्या कह रहा है, व्याकरण की दृष्टि से, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो जो विभीषण, बृहड़ी, गृहिणी, जगतगुरु, तो इसका कौन सा गलत है? ऑप्शन नंबर वी, ये गलत है, ऑप्शन नंबर वी गलत है। क्या होना चाहिए था इसका? इसका होना चाहिए बृहड़ी। कैसे लिखी जाती है? बिरहड़ी, ये ऐसे शुद्ध लिखी जाती है। और बृहड़ी का मतलब होता है जिसे अपने प्रिय या पति का वियोग हो, उसे क्या कहते हैं? बृहड़ी बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन तुम्हारा मुहावरे का है। निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? मुट्ठी गर्म करना, रिश्वत देना सही है, लुटिया डुबोना, सारा काम चौपट होना सही है, सब जबाग दिखलाना, हरा बार करना, ये गलत है इसका। तो ऑप्शन नंबर सी इसका गलत है। माई का लाल साहसी व्यक्ति ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। अगला देखो, ये वाला क्वेश्चन पूरा दिखाता हूँ, क्वेश्चन क्या ही है। कह रहा है मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, जातन की झाई पड़े श्याम हरित दुत होए। तो देखो इसमें क्या क्या हरे रंग की बात करी गई है, उपरोक्त दोहे में अलंकार पूछ रहा है और हमेशा ध्यान रखना इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा, इसमें अलंकार हो जाएगा श्लेष अलंकार। तो ऑप्शन नंबर ए है। श्लेष अलंकार की पहचान एक शब्द मतलब एक भी एक शब्द या दो या दो से अधिक अर्थ दे, मतलब एक अर्थ दे, तीन अर्थ दे, पांच अर्थ दे, तो क्या कहलाता है, कौन सा हो जाता है, श्लेष अलंकार। ये कौन सा अलंकार है, शब्द अलंकार है। ये दो प्रकार के होते हैं, शब्द अलंकार और अर्थालंकार। अगला देखो, गौशाला में समास बताओ, गाय के लिए साला, तो क्या हो जाएगा, तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा। अगला देखो, देश भक्ति में कौन सा समास है, तो देशभक्ति में देश के लिए भक्ति, तो कौन सा हो जाएगा, इसमें भी तत्पुरुष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो साथियों छोटा सा वीडियो था, आपको कैसा लगा वीडियो आप मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख के बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को साथियों तक अवश्य भेजो, जिससे आपको भी फायदा हो और आपके साथियों को भी फायदा हो। धन्यवाद साथियों।